पूरी तरह से बादित रागियरों को करना पड़ रहा दिक्कतों का सामना लुनावुला में ज़र्ने में डूबने से एकी परिवार के तीन लोगों की मौथ दो बच्चों अभी भी लापता सर्च अभी आन जारे यूपी के मत्रौ में हुआ हाथसा पानी की टंकी गिरने से दो लोगों की मौथ कई लोग जखमी एंडियारेफ की टीम ने हालात पर लगतार बचाप का कम शुरू किया और असम में बदलते मौसम से बिगड़े हालात कई हिस्सों में लैंड्सलाइट की खबर बढ़ा ब्रह्म पुत्र नदी का जलस्तर एहंदुबाद में भी बदला मौसम कई हिस्सों में हुई जोरदार बारिश जल जमाव की विज़े से रहंगीरों को करना पड़ा है परिशानियों का सामना और खबरों में आगे बढ़ते हैं आज से फिर होगी संसत की कारेवाई धनिवाज प्रस्ताब पर गति रोध की संभावना पेपल लीग मावले में कई मुद्दों को लेकर के भी हंगामे क्या असार आज संसत सत्रुका छटा देन आज राश्पती के विभाश और पर होगी चर्चा कल लोग सबा में प्रधान मंत्री मोधी चर्चा पर देंगे जबाब अधर दिल्ली में नए कानून के तहट दर्च की गई पहली F.I.R कमाल माकेट कमला माकेट थाने में दरसल न्याइश सहीता की धारा के तहट केस दर्च की गए और आधी रात के बाद ही नए कानून के तहट F.I.R दर्च की जा रही है आध से देशवर में लागू हुए तीन नए आपरादिक कानून भुपाल के हनुमान गंज थाने में दर्च हुई नए कानून के धाराओं के तहट F.I.R बुज़र्ग महिला से मारपीट का मामला अधेश में आध से लागू हुए तीन नए कानून कानून प्लेस पुलिस टेशन के बहार लगाए गये तीन नए आपरादिक कानूनों के पोस्टर्स लोगों को जागरुक करना है मकसद पशिमंगाल में महिला के साथ हुई बरबरता पर जेपी नड़ा का ट्वीट लिखा दीदी का पशिमंगाल महिलाओं के लिए सुरक्षित परशिमंगाल की महिला के साथ वी परबरता पर सबित पात्रा का बयान टीमसी पर साधा निशाना कहा तालीब बानी विवहार मन को पीडित कर देने वाला और नीट पीजी परवेश परिक्षा की आज जुद जारी हो सकती है नई तारीक परिक्षा से 12 गंटे पहले नीट पीजी परिक्षा अस्थागित कर दे गए थी अमनात यात्रा के लिए टिर्तियात्रिों का चोथा जथा जम्मू के लिए रवाना बेस कैम से 265 गाड़ियों में 6461 तिर्तियात्रिय सुरक्षा के वीच हुए रवाना और फिर विवादों में घिरे कतावाच प्रदी पिश्रा बर्साने के बाद बैतूल में विरोध माताप्ती पर टिप्पनी करने से अब लोगों की नाराज की जिल्मे में यूपी में डीजीपी प्रशान कुमार से मिले आईस मनोज कुमार दोनों की बीच हुई शिष्टा चार भेट उत्रप्रदेश की बुलंड शेयर में मामूली विवाद पर दो पक्षों में खोनी संगाश्वा जमकर लाठी रंडे चले पथराव हुआ कई लोग है लोए सोचल मेडिया पर तस्विरे जमकर हो रही वायर एटा में दर्वाजे पर खड़ी महिला के साथ दबंगो ने की मारपीट अभधरुता करने का वीडियो सोचल मीडिया पर वायरल गाउं की ही दबंगो ने महिला के साथ की मारपीट अंबेटकर नगर में पुलिस ने की बड़ी करवाई हमला और तोड़फोड करने वाले तीनों आरूपियो को किया गिरफतार पकड़े गए आरूपियो से पूछता चाले रास्तान के धौलपूर में बदमाशों के उसने बुलंद है टोल मैनेजों के साथ स्टाफ कोदी धम की छीन कर भागे 10,000 रुपे यूपी के बुलंच एर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुढभेड गोली बारी के दौरान बदमाश के पैर में लगी गोली मौके से तीन बदमाश हुए परा और तो पुदेश के संभल में ग्रामीन बैंक के असिस्टिन मैनेजों के संदेग द परिस्थितियों में मौत पृतक के सिर में लगी गोली हाथ में मिला तमंचा जांच मिजुटी पुलिस यूपी के लखीमपुर खीरी में वेपारी की हत्या से मचा हरकम वेपारी से लूट के बाद हत्या की आशंका मामने की जाश मिजुटी पुलिस और विहार की मुझफवब में पुलिस ने चापे मारी की, कारवाई की पुलिस ने अपराथ की उजना बिनाने वाले एक बदमाश को किया गिरफतार एक कार्टूस मुबाइल बाइक भी बरामत की यूपी के फिरोजबाद में पुलिस ने बिजली चोरी करने वालों पर कसी नकेल बिजली चोरी में 13 वारंटियों को किया गिरफतार उत्तरपदेश की बरेली में गोली कांट मामली में पुलिस ने अक्शन मुडबेड की दुरान दो बदमाश को किया गिरफतार पर बदमाशों पर पहरे से ही दर्ज है कई केसिस यूपी के शामली में नावालिक से छेडशाण का मामला पीडिता के परिजरों ने दर्ज कराई शुकायक पूरे से आरूपी वसी कुकिया गिरफतार चंदाली में कबाड़ी की दुकान में लग गई भीश और आग सूचना की बाद मौकी पर पहुचे दमकल विवाग की टीम कड़ी में शकत के बाद आग पर पाया गया खब राय बरेली में आवारा पश्यों से टकराया बाइक सवार गंभी रूप से हुआ जखमी गायलों के परिजरों को पुलिस ने दिसूच का